आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ हाई फ्रेंज इस question मैं से पूछा है A dry cell converts what? Chemical energy into electrical energy Electrical energy into chemical energy Chemical into mechanical energy Electrical into mechanical energy Okay, तो पहले हम देखते हैं कि dry cell होता कि Dry cell जैसे हम leakland cell भी बोलता है वो होता है Basically ये Galvanic cell होता है अब गैलवेनिक cell क्या होता है Galvanic cell होता है जिनमें हम एक spontaneous reaction कराते है और जो chemical energy हमारा निकल के आता है उस spontaneous reaction से उसे हम एक electrical energy के फॉर्म में convert करते है ठीक है तो Dry cell में कौन से reaction होता है Dry cell में जो reaction होता है वो होता है एनोड में होता है हमारा zinc से Zn2 प्लस प्लस तू इलेक्ट्रोंस बनता है और क्याथोड में MnO2 प्लस H2O प्लस तू इलेक्ट्रोंस से हमारा MnO3 प्लस तू मोल्स ओह माइनस बनता है यह होता है जो reaction हमारा Dry cell में होता है देफोर हमारा answer हो जाएगा इस question का chemical energy to electrical energy यह option है हमारा option 1 option 1 हो जाएगा हमारा answer क्लासिक्स तूट्रोंस अलेके NEED IIT जही में और अडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टूइंट्स का भर होसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप यह वाथ्साप कीजिए अपने डाउट्स आच चारसो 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 पर